हेलो फ्रेंड्स, फिर से एक नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को health id card आप आपके मोबाइल से कैसे बना सकते हो उसका कंप्लीट प्रोसेस मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। तो health id card बनाने से पहले मैं आप लोगों को हेल्थ आईडी का आपको फ़ायदा क्या होने वाला है वो मैं आप लोगों को बता देता हूँ। आप जब भी हॉस्पिटल में जाएंगे तो आपको जाते समय डॉक्यूमेंट लेके जाना पड़ता है, लेकिन अगर आपके पास health id card है तो आपको कौन सा भी डॉक्यूमेंट लेके जाना नहीं पड़ेगा। जो भी आपका उधर हॉस्पिटल में जो टेस्ट होगा, जो भी आपकी ट्रीटमेंट चालू होगी, आपके ऊपर जो भी मेडिसिन स्टार्ट करेंगे मतलब चालू करेंगे, उसका सब रिकॉर्ड है, आपका जो भी हेल्थ का रिकॉर्ड है वो आपके digital health id card पे रजिस्टर रहेगा। और आप जब भी दूसरे हॉस्पिटल में जाएंगे तो आप उनको अगर आपका जो health id card है वो दिखाएंगे तो आपके ऊपर कौन सा ट्रीटमेंट चालू है, कौन सा मेडिसिन चालू है, उनको सब पता चलेगा, आपको कुछ भी बताने की ज़रूरत नहीं। तो ये सब फायदे हैं आपके health id card के। तो अभी हम देख लेते हैं कि हेल्थ आईडी कैसे बनाने का। Health id card बनाने के लिए आप लोगों को healthid.ndhm.gov.in इस वेबसाइट पे आना है। वेबसाइट मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। वेबसाइट पे आने के बाद क्रिएट your health ID आपको दिखेगा, तो आपको उसको स्लाइड करना है। स्लाइड करने के बाद जनरेट your health ID और उसके नीचे आपको दो ऑप्शन दिया। अगर आपके आधार कार्ड से मोबाइल नंबर लिंक है तो आपको पहला ऑप्शन जनरेट आधार का यूज़ करना है। अगर आपके मोबाइल आपका जो भी आधार कार्ड है उससे मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तो आपको I don't have आधार उसका यूज़ करना है और क्लिक here पे क्लिक करके आप आगे प्रोसेस कर सकते हो। तो मेरा जो आधार कार्ड है उससे मोबाइल नंबर लिंक है तो मैं पहला ऑप्शन जनरेट आधार का यूज़ करूँगा। तो आपको उसके ऊपर क्लिक करने के बाद जो भी आपका आधार कार्ड नंबर है वो आधार कार्ड नंबर इधर एंटर कर देना है और उसके बाद नीचे आना है। तो जैसे नीचे आएंगे तो आपको दो जो बॉक्स दिए है, I agree और I am robot, इसके ऊपर क्लिक करना है और उसके बाद सबमिट पे क्लिक करना है। जैसे आप सबमिट पे क्लिक करेंगे तो आपका जो भी आधार कार्ड से मोबाइल नंबर लिंक है उसके ऊपर आपको OTP आ जाएगा। तो वो OTP आपको इधर डाल देना है और सबमिट पे क्लिक करना है। ये देखिए OTP आ चुका है, तो OTP मैं इधर डाल लेता हूँ और OTP आपको इधर डालने के बाद सबमिट कर देना है। तो मैं इधर सबमिट पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे आप सबमिट पे क्लिक करेंगे आगे आपका प्रोसेस, आपका जो भी मोबाइल नंबर है वो आपको एंटर करना है। मतलब आधार का जो OTP है वो डालने के बाद आपको मोबाइल नंबर डालना है और मोबाइल नंबर भी आपका OTP डाल के वेरीफाई करना है। तो अभी आपके पास जो मोबाइल नंबर है वो आपको मोबाइल नंबर इधर एंटर कर देना है और सबमिट पे क्लिक करना है। तो मैं इधर मेरा जो मोबाइल नंबर है वो डाल लेता हूँ और मोबाइल नंबर डालने के बाद आप लोगों को सबमिट पे क्लिक करना है। जैसे सबमिट पे क्लिक करेंगे तो आपको एक OTP आ जाएगा, वो OTP आपको डाल के वेरीफाई करना है। तो यानी मैंने मेरा जो मोबाइल नंबर है वो डाल दिया है और उसके बाद सबमिट भी किया है। तो ये देखिए OTP send हो चुका है। तो अभी जो भी आपका जो मोबाइल नंबर रहेगा उसके ऊपर एक OTP आएगा, वो OTP इधर आपको एंटर कर देना है। तो इधर जैसे मुझे OTP आता है आपको टाइम भी लग सकता है। तो ये देखिए मेरे पास OTP आ चुका है, तो आपको इधर मैंने कॉपी कर दिया और इधर पेस्ट कर देता हूँ और उसके बाद सबमिट पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप सबमिट पे क्लिक करेंगे आपका प्रोफाइल ओपन हो जाएगा। मतलब आपका जो भी आधार कार्ड के ऊपर जो नाम रहेगा वो आपको इधर दिखेगा। तो इधर एक देख सकते हो इधर your profile, और इधर जो ऊपर है फोटो इधर नहीं आया, आधार कार्ड का भी आ सकता है लेकिन इधर नहीं आया, तो इधर आप अपलोड भी कर सकते हैं। तो मैं इधर जो पहला जो मेरा फोटो है वो अपलोड इधर कर लेता हूँ। तो आपको क्लिक टू अपलोड पे क्लिक करके फ़ोटो अपलोड कर लेना। जो भी आपकी गैलरी से आपका जो फोटो है वो आपको सिलेक्ट कर देना है। फोटो जैसे ही सिलेक्ट करेंगे तो आपका इधर फर्स्ट नेम, मिडल नेम और लास्ट नेम दिखेगा। इसमें अगर आपको चेंजेस करना है तो आप कर सकते हो। उसके बाद ईयर, आपका बर्थ ईयर दिखेगा, और उसके बाद जेंडर दिखेगा, मेल फीमेल कुछ रहेगा वो। उसके बाद PHR address इधर देख सकते हो, हेल्थ आईडी या PHR address, उसमें आपको आपका नाम भी डालेंगे और नाम के आगे नंबर डालेंगे तो भी चलेगा। आपको कौन सा भी एक PHR address मतलब हेल्थ आईडी यूज़ करना है तो उसको आपको डाल देना। उसके बाद ईमेल आईडी आपको डालना है और उसके बाद ये देखिए एड्रेस मतलब जो भी आपका स्टेट है, डिस्ट्रिक्ट है, वो आपको इधर सिलेक्ट कर लेना है। अगर आपको उसमें चेंजेस करना है तो आप कर सकते हो। और उसके बाद आपको सबमिट पे क्लिक करना है। तो स्टेट और डिस्ट्रिक्ट डालने के बाद आपको सबमिट कर देना है। तो ये देखिए मैंने इधर सबमिट कर दिया। सबमिट जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपका health id card है वो जनरेट हो जाएगा, बनकर तैयार हो जाएगा। तो इधर देख सकते हो आपका जो health id card है वो आपको इधर तैयार हुआ है, मतलब जो भी है जनरेट हुआ है। तो आपको इसको डाउनलोड भी आप कर सकते हो और उसका प्रिंट भी निकाल सकते हो। तो नीचे आपको एक डाउनलोड का ऑप्शन भी दिया है, ऊपर health id card दिख रहा है और नीचे आपको डाउनलोड health आईडी ऑप्शन दिख रहा है। उसके ऊपर जैसे आप क्लिक करेंगे तो उसको आप डाउनलोड कर सकते हो। तो आपको डाउनलोड health id card पे क्लिक करना है। जैसे आप डाउनलोड हेल्थ आईडी पे क्लिक करेंगे तो आपको डाउनलोड का ऑप्शन आ जाएगा। आपका जो भी ब्राउज़र है उस पर health ID card download हो जाएगा। तो मैं इधर आपको ओपन करके दिखा देता हूँ। तो ये देखिए आपका जो भी नाम रहेगा, हेल्थ आईडी नंबर मेन जो है हेल्थ आईडी नंबर भी आपको इधर शो हो जाएगा। तो इसी तरह से आप आपका जो भी health id card है जनरेट कर सकते हो और उसका प्रिंट भी निकाल कर आपके पास रख सकते हो। अगर आपको इसमें कुछ चेंजेस करना है health id card में तो my account का ऑप्शन दिया है, तो उसके नीचे एडिट प्रोफाइल का ऑप्शन दिया है, तो आप इसमें चेंजेस भी कर सकते हैं आसानी से। तो अगर आपको चेंजेस करना है तो बिल्कुल आप अपडेट कर सकते हो उसको। तो इसी तरह से फ्रेंड आप आपके मोबाइल से आसानी से 5 मिनट में आपका जो health id card है बना सकते हो। फ्रेंड्स अगर वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना मत भूलना और चैनल को Subscribe करना मत भूलना।